तो अगर मैं आपको पहले की रिजल्ट दिखाऊं तो भाई तुम यहाँ पर देख सकते हो, यहाँ पर पतले पतले बाल आपको दिखाई दे रहे होंगे, जो कि यार इस तस्वीर में आप देखिए यहाँ पर भी सेम वही कंडीशन है। देखो भाई जब beard growth हो गई ना तो इस भाई को खुद नहीं पता था कि यार मेरी beard कैसे इतना जल्द आ गई। और आप लोग क्या करते हो भाई, मेरी दाढ़ी नहीं आ रही है, मैं इतना महंगा मिनोक्सिडिल यूज़ कर रहा हूँ, भाई कुछ हेल्प करो। एक ही कॉमेंट आप लोग बार बार करते हो। देखो भाई अगर आप अपनी beard जर्नी में पेशेंस रखना सीख गए तो आप अपनी beard को ग्रो कर लोगे, ठीक। तो यार देखो मैं आपको शुरुआत और लास्ट की सारी पिक दिखाऊंगा जितना रिजल्ट मिला है। और हाँ दोस्त, आप इस वीडियो से जरूर कुछ ना कुछ सीखोगे, इसलिए मैं इस वीडियो में शुरुआत की फ़ोटो मैं आपको दिखाते चलूँगा, रिजल्ट बाय रिजल्ट मैं आपको दिखाऊंगा, zero result and full result सब कुछ दिखाऊंगा। तो दोस्त वीडियो में एंड तक बने रहना। तो दोस्त आप यहाँ पर देख सकते हो जिस बंदे का मैंने थंबनेल फोटो में लगाया ना, जो आप थंबनेल में beard देख रहे हो वही बंदा है, लेकिन मैं इसका पहले की तस्वीर दिखा रहा हूँ, जब दाढ़ी नहीं आई थी तब की है। यहाँ पर देखो भाई पतले पतले बेबी हेयर्स आ गए। अभी मैं आपको फाइनल रिजल्ट भी दिखाऊंगा, तो दोस्त वीडियो बहुत मज़ेदार होने वाली है, तो एंड तक जरूर देखना। तो यहाँ पर देखो भाई इनकी बेबी हेयर सब यहाँ पर धीरे धीरे बड़े हो गए हैं। और यहाँ पर देखो भाई, ठीक है, फर्स्ट टाइम इन्होंने अपने beard को थोड़ा डिज़ाइन दिलाया था और यहाँ पर देखो थोड़ा सेव किए थे, तो मतलब सेविंग लाइन्स हो गई है ना, वो दिखाई दे रही है। और यहाँ पर देखो भाई, तो यार इनकी beard टर्मिनल हो चुकी है दोस्त, पचासी परसेंट से भी ज़्यादा ऊपर इनकी beard टर्मिनल हो चुकी है। अब यहाँ पर देखिए जो मैं ये तस्वीर दिखा रहा हूँ इसमें टर्मिनल नहीं हुई है ना, आप ये बिल्कुल मत सोचना कि इसमें टर्मिनल हुई है। यहाँ पर बहुत नाजुक बेबी हेयर्स हैं, जो मैंने थंबनेल में फ़ोटो लगाया है दोस्त, वो वाली beard जो है टर्मिनल हो चुकी है, ठीक है। और मतलब आप लोग सोचते हो कि भाई वो कितने दिन का रिजल्ट है, तो मैं अभी आपको सब कुछ बताऊंगा, ठीक है। तो चलिए मैंने आपको सब कुछ यहाँ पर दिखा दिया है, आप लोग देख सकते हो भाई कितना अच्छा तरीके से रिजल्ट इस भाई को मिला है। तो चलिए मैं अब आपको फाइनल रिजल्ट दिखाता हूँ, उसके बाद मैं आपको बताता हूँ आप कैसे अपने beard को यार सस्ते मिनोक्सिडिल से भी आप अपने beard को ग्रो कर सकते हो। देखो भाई जो पंद्रह साल के हैं, एज देखो कोई भी हो, एज नो मैटर, ठीक है। आप लोग क्या क्या यूज करते हो उसके बारे में मैं आपको बताऊँगा, आपको क्या गलती नहीं करनी है वो भी मैं आपको बताऊँगा, कैसे यूज करना है सब कुछ मैं इस वीडियो में बताऊंगा। तो भाई चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्त अगर वीडियो थोड़ा सा भी अच्छा लगेगा, देखो भाई अगर वीडियो मेरा अच्छा लगेगा तो ही लाइक करना, सब्सक्राइब करना, अगर अच्छा नहीं लगेगा तो भाई बिल्कुल मत करना, ये चीज़ मैं आपको खुद बता रहा हूँ, ठीक है। तो चलिए मैं आपको फाइनल रिजल्ट दिखा देता हूँ। दोस्तों जैसे कि आप लोग यहाँ पर देख सकते हो, एक मिनट, हाँ यहाँ पर अभी ये दोस्त फाइनल रिजल्ट नहीं है। आप लोग सोचते होंगे भाई इतना अच्छा रिजल्ट मिल चुका है लेकिन कैसे ये फाइनल रिजल्ट नहीं है। तो दोस्त चलिए मैं आपको पिक दिखाते चल रहा हूँ। यहाँ पर देखो मैंने इस इमेज का ऑलरेडी वीडियो बनाया और इस बंदे का भी दो तीन वीडियो बनाया हूँ, ठीक है। आप लोगों को पता होगा, जो लोग भाई नए हो ना आप लोगों को नहीं पता है, तो इसलिए मैं आपको बता रहा हूँ ताकि आपको भी आ, मतलब जानना ज़रूरी है। तो भाई यहाँ पर देखो इनकी ड्राइनेस देखो भाई साइड साइड में, और अंडर लिप के नीचे भी ड्राइनेस है, तो भाई ड्राइनेस से कोई दिक्कत नहीं है। और यहाँ पर देखो इन्होंने अपने beard को कई बार सेव करा चुका है, जो कि मैं ऑलरेडी ये बात आप लोगों को बताया हूँ। देखो भाई अगर तुम्हारी beard बेबी हेयर्स है तो भाई नहीं सेव कराना है, ठीक है। मैं ये बात कई बार आप लोगों को बोला हूँ लेकिन आप लोगों को समझ में नहीं आता है। अभी दोस्त देखो एक बंदा है पाकिस्तान का, मैं उसका कल वीडियो ज़रूर आप लोगों को दिखाऊंगा। उसने अपने beard को यार सेव किया था, उसकी beard बिल्कुल ऐसे आई थी। यहाँ पर देखो एक मिनट, हाँ यहाँ पर देखो भाई बिल्कुल ये बेबी हेयर्स है, उसकी beard ऐसे ही आई थी। उसके बाद उसने अपने beard को सेव कर दिया है। और दोस्तों देखिए ये रहा उसका थंबनेल, ठीक है। कल मैं वीडियो बनाऊंगा तो आप लोगों के पास ये वाला नोटिफिकेशन जाएगा। तो इसने क्या किया, अपने beard को यार सेव कर दिया और इसकी beard जो है पूरी तरीके से गायब हो चुकी। दस पंद्रह दिन वेट किया लेकिन फिर भी उसकी दाढ़ी नहीं आई। तो ये गलती आप लोगों को नहीं करना। तो चलिए मैं आपको रिजल्ट दिखाता हूँ। तो भाई यहाँ पर देखो इसकी beard टर्मिनल हो चुकी है, बट अभी उतनी अच्छी खासी टर्मिनल नहीं हुई है, लेकिन हाँ स्ट्रांग हो चुकी है। अगर इस पर रेजर चलाया जाए, सेव किया जाए तो दोस्त कुछ नहीं इसका उखड़ेगा, हंड्रेड परसेंट बोला हूँ दोस्त। और इस बंदे ने अपने beard को कई बार सेव कराया है। यहाँ पर देखिए, यहाँ पर देखो भाई, ठीक है। और यहाँ पर भी देखो इसकी हेयर फॉलिकल्स जो है आपको नज़र आ रहे होंगे, जो beard फॉलिकल्स है नज़र आ रहे होंगे आपको, ठीक है। और यहाँ पर देखो भाई, तो दोस्त आपको बिल्कुल नहीं डरना है। अगर आपकी beard थोड़ा स्ट्रांग हो जाती है तो आपको सेव करा लेना चाहिए। अगर आप फिर भी डरते हो तो भाई आपके पास एक ही ऑप्शन है, अपने beard को ट्रिम ही रखिए, सबसे अच्छा है। तो भाई चलिए मैं आपको फाइनल रिजल्ट अब दिखाता हूँ। यहाँ पर आप लोग देख सकते हो दोस्तों, यहाँ पर देखिए ये फाइनल रिजल्ट है, जो कि यार इसकी beard इतनी मोटी हो चुकी है जो कि यार टेढ़ा होने लगे हैं। तो दोस्त अगर आपकी beard बहुत ज़्यादा लॉन्ग है और टेढ़े हो जाते हैं तो आपको थोड़ा ट्रिम ही रखना चाहिए, थोड़ा शॉर्ट ही रखना चाहिए, बहुत अच्छा लुक आएगा आप लोगों का। यहाँ पर देखो अभी मैं आपको इंस्टा सॉरी व्हाट्सअप पर भी लेके चलूँगा और पूरा डिटेल में आपको समझाऊंगा, ठीक है भाई। तो यहाँ पर देखो भाई क्या गजब की यार beard आई है, जो कि यार इस बंदे को अभी भी विश्वास नहीं होता है भाई मेरी दाढ़ी तुम्हारे वजह से आई है। तो दोस्त देखो भाई अगर आप अच्छे से फॉलो करते हो ना, कोई भी मिनोक्सिडिल हो, और ये बंदा जो है मैन मैटर मार्स का भी यूज़ किया था, ठीक। और एवियन तो दोस्त आपको लगाना ही है, कोई भी जो भी हो भाई वीडियो को आप देख रहे हो ना, आप लोग एवियन ज़रूर लगाइएगा। अगर एवियन नहीं लगाएंगे तो आपकी स्किन में ब्लैकनेस देखने को मिल सकती है। तो भाई यहाँ पर देखो ये रहा फाइनल रिजल्ट। तो भाई यार beard तो बिल्कुल टर्मिनल हो चुके हैं, लेकिन ये रिजल्ट कितने दिन का है, दो मही-, सॉरी तीन महीना शायद पाँच दिन हुआ है। अभी मैं आपको व्हाट्सअप पर पूरा डिटेल में बताता हूँ, लेकिन यहाँ पर मैं आपको पूरी तस्वीर दिखाऊंगा, ठीक है। तो भाई आप लोग यहाँ पर देख सकते हो बिल्कुल यार इसकी beard, अब यहाँ पर मुस्टैच है ना दोस्त, इसके पहले मुस्टैच भी नहीं आ रही थी, लेकिन यहाँ पर देखो अब मुस्टैच भी आ चुकी है। अब ये टर्मिनल में भी चेंज हो रहा है, मतलब स्ट्रॉन्ग होने लगा है, ठीक है। और साइड साइड में आपको डार्क डार्कनेस और थोड़ा ड्राइनेस दिखाई दे रहा होगा। तो यार इसे आप लोग मैनेज कर लेना, इससे कोई दिक्कत नहीं है। ये कैसे ख़त्म होगा, कोकोनट ऑयल और EVION 400 से ही ख़त्म होगा, ठीक। तो यहाँ पर देखो भाई क्या लुक है, गजब की यार ब्लैक हुई है। यहाँ पर beard देखो भाई, ठीक है दोस्तों। ये जानकारी सिर्फ आपको मेरे ही चैनल पर मिलेगी, ठीक। जितना डिटेल में बताता हूँ ना, कोई भी यूट्यूबर आप लोगों को नहीं बताएगा। और हाँ एक चीज़ मैं आप लोगों को बोल दूँ, इंस्टा पर अगर मैं आप लोगों का रिप्लाई नहीं कर पाता हूँ तो दोस्त जब भी मेरे पास टाइम मिलेगा तो मेरे भाई तुरंत मैं रिप्लाई करूँगा। देखो यार मैं हज़ारों लोगों को संभालता हूँ इंस्टाग्राम पर, तो मैं भी एक अकेला इंसान जो एक हज़ार लोगों को संभालता है तो भाई सब कोई क्वेश्चन करता है तो उतना जल्दी मैं रिप्लाई नहीं देता हूँ, लेकिन जब भी टाइम मिलता है तो भाई मैं तुरंत रिप्लाई देता हूँ, ठीक। तो इसका टेंशन आप लोग बिल्कुल मत रखिएगा कि भाई यार रिप्लाई नहीं देता है। तो भाई पहले beard देखो और आप कैसे यूज करते हो आपको खुद सोचना चाहिए, हमसे क्या गलती हो रही है आपको खुद सोचना चाहिए। मैं किस तरीके से बताता हूँ आप लोगों से यार दोस्त फॉलो नहीं करते हो, ठीक है। जो बंदा फॉलो किया उसकी beard हंड्रेड परसेंट आई। और यहाँ पर देखो एक चीज़ मैं आपको बता दूँ, जरा गौर से सुनिएगा। यहाँ पर जो बेबी हेयर्स दिखाई दे रहे हैं दोस्त, जो मुस्टैच beard से कनेक्ट हो रही है ना, यहाँ पर उतना मतलब यार टाइम यहाँ पर लगता है। आप कुछ भी लगा लो, मिनोक्सिडिल लगा लो या कुछ भी लगा लो, लेकिन यहाँ पर थोड़ा टाइम लगता है। बाकी यहाँ पर दोस्त बहुत अच्छे से ब्लड सर्कुलेशन होता है, तो यहाँ पर beard बहुत जल्द आ जाती है। देखना एक चीज़ गौर गौर करना, जब भी आप लोग डर्मा रोलर लगाते हो ना भाई, अगर डर्मा रोलर जहाँ जहाँ पर लगाओगे वहाँ पर थोड़ा रेड होता है ना, वहाँ पर देखना beard बहुत अच्छे से निकल कर आते हैं। और यहाँ पर एक चीज़ मैं आपको बता दूँ, जैसे कि आप लोग ये मुस्टैच देख रहे हो ना, मुस्टैच के थोड़ा नीचे जहाँ पर छोटे छोटे बाल आते हैं वहाँ पर डर्मा रोलर कितना भी रगड़ लो दोस्त, उतने अच्छे से ब्लड सर्कुलेशन नहीं होता है, तो भाई वहाँ पर थोड़ा टाइम लगता है beard को आने में। और आप लोग कमेंट करते हो भाई मेरी तो अंडर लिप के नीचे beard नहीं आ रही है, तो भाई वहाँ पर टाइम लगता है। मिनोक्सिडिल भी वहाँ पर बहुत धीरे धीरे वर्क करता है, क्योंकि भाई जब मिनोक्सिडिल को ब्लड मिलेगा ही नहीं तो कहाँ से हेयर फॉलिकल्स एक्टिवेट होंगे। और यहाँ यहाँ पर देखो ये मुस्टैच जो है ना भाई बिल्कुल ड्राई हो चुकी है, तो यार आप लोग एवियन ज़रूर लगाना। और यहाँ पर देखो भाई पूरा रिजल्ट तो मैंने आप लोगों को दिखाई दिया है, ठीक है। तो चलिए मैं आपको व्हाट्सअप पर लेकर चलता हूँ और मैं आपको वहाँ से कुछ टिप्स एंड ट्रिक्स बताता हूँ ताकि आपको भी हेल्प मिले अपने beard ग्रो करने में। तो दोस्त अगर वीडियो पसंद आएगी तो यार भाई चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। ये चैनल आप ही लोगों का है, मैं आप लोगों के लिए यही बनाता हूँ वीडियो ताकि आपको beard ग्रो करने में कोई दिक्कत ना हो। तो दोस्त अगर ये वीडियो जो मतलब ये जो beard है ना, अगर आपको थोड़ा सा भी अच्छा लगता है तो भाई कमेंट ज़रूर करना, ठीक है। तो चलिए मैं फाइनली आपको व्हाट्सअप पर लेकर चलता हूँ। दोस्तों मैंने अपना व्हाट्सअप ओपन कर लिया और मैंने इनको पूछा था भाई आज कितना टोटल दिन हो गया तुम्हारे beard जर्नी को, तो यहाँ पर चलिए मैं आपको सुना देता हूँ। और नीचे यहाँ पर क्या लिखा है, थ्री मंथ पंद्रह दिन हो गया, मतलब तीन महीना पंद्रह दिन हो चुके हैं। और इनकी रिजल्ट जो है भाई आप लोगों को तो मैंने दिखाई दिया है। यहाँ पर आप लोग देखो, एक मिनट मैं थोड़ा लोड कर देता हूँ ताकि आपको अच्छे से समझ में आए। तो यहाँ पर देखिए मैं इसे भी आप लोगों को दिखाऊंगा, ठीक। चलिए यहाँ पर देखिए, तो यार वैसे भी मैं ऑलरेडी दिखा दिया हूँ, लेकिन यहाँ पर मैं आपको क्लिप्स अपना सुनाता हूँ, आवाज़ मैंने क्या चीज़ बोला है।
भाई वहाँ पर थोड़ा टाइम लगेगा, ठीक है। पतले बाल हैं लेकिन वहाँ पर टाइम लगेगा और ग्रो हो जाएगा, बस तुम कंटिन्यू यूज करना। वैसे भी तुम्हारे beard जो है कि पचासी परसेंट या टर्मिनल हो चुकी है, देख रहे हो कितना मोटा हो गया है।
दोस्तों आप लोगों ने सुना होगा, देखिए
भाई तुम्हारी beard जर्नी टोटल कितना मंथ हो गया?
मैं फिर से सुना देता हूँ,
भाई तुम्हारी beard जर्नी टोटल कितना मंथ हो गया?
ठीक है। और यहाँ पर देखो भाई चीन में और मुस्टेच में पतली बाल हैं, क्या करूँ। तो यार देखो अगर पतली बाल है तो मैं आप लोगों को बताया वहाँ पर थोड़ा रेड नहीं होता है, जब आप लोग डर्मा रोलर यूज करते हो ना तो वहाँ पर थोड़ा रेड नहीं होता है, उतने अच्छे से ब्लड सर्कुलेशन नहीं होता है, तो भाई वहाँ पर जो है टाइम लगेगा, ठीक है। जहाँ पर ब्लड सर्कुलेशन नहीं होगा भाई वहाँ पर beard तुम्हारे जो है ना थोड़ा स्लो ग्रो होंगे, जहाँ पर ज़्यादा रेड होगा ब्लड सर्कुलेशन होंगे वहाँ पर beard बहुत तेज़ी से आती है, ये रियल बात है, ठीक है भाई। और दो महीना कंटिन्यू करेंगे तो यार वैसे तो इनका तीन महीना हो चुका है, साढ़े तीन महीना मान लो, और दो महीना और मतलब साढ़े पाँच महीना जो है कि भाई यूज करेगा। उसके बाद इन्होंने जो है कि अपनी मिनोक्सिडिल जर्नी को स्टॉप करेंगे और उसके बाद ये वेट करेंगे, देखते हैं मेरी beard जाती है या टिकती है। तो यार मैं आपको बता दूं अगर आपका भी जर्नी कंप्लीट हो गया तो दोस्त आप बेझिझक छोड़ दीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। गारंटी के साथ बोल रहा हूँ दोस्त, आपके एक भी beard लॉस नहीं होंगे, समझ में आ रहा है। आप ये मत सोचना कि यार मैं मिनोक्सिडिल नहीं यूज कर रहा हूँ तो शायद मेरी beard चली जाए, ऐसा कुछ नहीं है, ठीक है। Beard अपना रास्ता खुद बना लिए भाई, जो बेबी हेयर्स थे ना अब वो थोड़ा स्ट्रांग हो चुके हैं, ठीक। तो मतलब वो लोग तो अपना डोज वगैरह अब ढूंढ ही लेंगे ब्लड सर्कुलेशन के ज़रिए, जो ब्लड से न्यूट्रिशन मिलते हैं, समझ में आ रहा है ना। तो भाई चलिए थोड़ा मैं आपको ऊपर लेकर चलता हूँ। भाई तीन महीने भाई तीन मंथ दो दिन का रिज़ल्ट है, विश्वास नहीं हो रहा है इतना जल्द आ गया। तो भाई ये पहले का थोड़ा रिज़ल्ट देखता हूँ कौन सा रिज़ल्ट है, ठीक है। तो यहाँ पर देखो मैंने आपको इमेज दिखाया था, ठीक, लेकिन दोस्त फाइनल रिज़ल्ट ये वाला है। यहाँ पर नीचे देखो भाई, ये दो दिन पहले मेरे को भेजा गया था। चलिए थोड़ा मैं लोड करता हूँ ये वाला, ठीक है दोस्त, ये रहा फाइनल रिज़ल्ट। देखो भाई कोई भी डाउट है दोस्त यार आप मेरे को तुरंत कमेंट करना वीडियो में, ठीक, मैं उसका रिप्लाई आप लोगों को बहुत तेज़ी से दूंगा भाई। और भी यहाँ पर देखो सेकेंड टाइम सेव करवा लिया है भाई। तो यार इन्होंने अपने beard को सेव कराया था जो मैंने पिक आपको दिखाया है। और एकदम भाई क्यों नहीं, मैं इनसे शायद पार्टी वगैरह मांग रहा था, कैसा रिज़ल्ट है भाई। भाई ये पूछ रहा है कैसा रिज़ल्ट है, तो मैंने बोला यार भाई रिज़ल्ट यार एकदम फर्स्ट क्लास है भाई, पार्टी चाहिए, खतरनाक मस्त ग्रो है भाई एकदम भाई, क्यों नहीं। तो यार इतना तो मैं आप लोगों से मस्ती करते रहता हूँ, बट कोई नहीं, कैसा रिज़ल्ट है। और भी यहाँ पर देखो भाई आप लोग यार कमेंट करना भाई का रिज़ल्ट कैसा है, ठीक है। अगर आपको कोई भी दिक्कत होती है, कोई भी प्रॉब्लम होती है तो मेरे को तुरंत बताना दोस्त। और यहाँ पर देखो पहले की रिज़ल्ट जो है लगभग ये दो महीने की रिज़ल्ट है। इन्होंने अपने beard को जब सेव कराया था तब ये beard थोड़ा ग्रो हो चुके थे तब की है। और एक चीज़ मैं बता दूँ दोस्तों आप लोगों को, देखो भाई यूट्यूब पर ऐसे इतने लोग हैं ना जो मिनोक्सिडिल का जानकारी आप लोगों को देते हैं, जो कि उनकी beard ऑलरेडी नेचुरल है। और वो बंदा क्या बोलता है, यार मैंने अपने beard को मिनोक्सिडिल से ग्रो किया है, आप लोग भी ग्रो कर सकते हो। और वो क्या करता है बंदा आप लोगों को बताता है और आप लोग जाते हो जो है कि beard ऑयल, मिनोक्सिडिल पता नहीं क्या क्या लेते हो और आप लोगों को यार दिक्कत होती है। भाई एक चीज़ मैं आपको बता दूँ, देखो जो बंदा मिनोक्सिडिल से अपनी दाढ़ी को ग्रो किया है, छः महीना सात महीना जितना भी टाइम लगाया है, अगर तुम उससे पूछोगे भाई वही सही जानकारी दे पाएगा। देखो मैं अपने आप की तारीफ़ नहीं करता हूँ, लेकिन आठ नौ महीने के बीच में मेरे को यार खुद, मैं सच बोल रहा हूँ यार, मेरे को खुद यकीन नहीं हो रहा था मेरी दाढ़ी कैसे आ गई, मैंने कैसे फॉलो किया। देखो भाई अगर आप डेली एक काम करते हो ना तो आपको बोरिंग फील होगी। तो देखो यार मिनोक्सिडिल का डेली काम है तो आपको डेली लगाना है दोस्त, ठीक है, छोड़ना बिल्कुल नहीं है। और यार इस समय मैं थोड़ा वीडियो कम अपलोड कर रहा हूँ, कल भी गैप हुआ था, दो दिन उधर गैप हुआ था, बट कोई नहीं, अब डेली मैं जो है कि मिनोक्सिडिल लगाने की कोशिश करूँगा, सॉरी वीडियो बनाने की कोशिश करूँगा। अभी देखो भाई मैंने क्या बोल दिया है, मिनोक्सिडिल लगाने की कोशिश करूँगा। आदत है ना भाई, आदत से मजबूर हूँ, आप भी हो जाओगे, टेंशन मत लो। जब आपकी beard आ जाएगी ना तब आप भी आदत पकड़ लोगे। और यहाँ पर देखो भाई एक चीज़ मैं, मैं आपको बता दूँ, यहाँ पर देखो कट लगा है और थोड़ा रेड भी दिखाई दे रहा होगा। देखो भाई अगर तुम अपने beard को सेव कराने जाओगे ना सैलून में तो भाई इतना ध्यान रखना, उल्टा उस तरह नहीं लगवाना है आपको, नहीं तो हेयर फॉलिकल्स जड़ से निकल जाएंगे, दिक्कत होगी, समझ में आ रहा है। सीधा सेव कराना, या तो बहुत डर लगता है तो भाई तुम ट्रिम ही रखो, कोई दिक्कत नहीं है। तो दोस्तों मैंने आपको सब कुछ बता दिया है और चलिए मैं आपको बताता हूँ आपको क्या कैसे करना है अगर beard आपको उगाना है तो। देखो भाई अगर आपकी एज ट्वेंटी है तो भाई कोई भी मिनोक्सिडिल ले लो, कोई ज़रूरी नहीं है मैं महंगा ही ला लूँगा, मैं सस्ता वाला लूँगा, जो मन करे वो लो। लेकिन भाई जो तरीका ना लगाने का, डेली तुम एक टाइम लगाओ, कोई दिक्कत नहीं है। मैं एक टाइम क्यों बोलता हूँ, ताकि एक टाइम लगाओगे ना, मान लो चौबीस घंटे में यार पंद्रह मिनट निकालते हो, अगर जो बंदा टाइम सॉरी दो टाइम लगाता है चौबीस घंटा में तीस घंटा निकाल, मतलब तीस मिनट निकालता है, दो टाइम लगाएगा तो भाई पागल हो जाएगा, बोर हो जाएगा, बिल्कुल अच्छा नहीं लगेगा, मिनोक्सिडिल को फेंक देगा। तो भाई इसलिए एक टाइम लगाओ, कोई दिक्कत नहीं है, बोरिंग फील नहीं होगी। मिनोक्सिडिल लगाने के बाद आपको कहीं नहीं जाना है भाई, घर पे रहना है, बिल्कुल एकदम चुपचाप बैठ कर कहीं कोने में पड़े रहना है, मतलब यार आराम से जब सूख जाएगा तब जाना घूमने, ठीक है। डर्मा रोलर कैसे यूज करना है भाई, देखो जहाँ जहाँ पर तुम्हें beard चाहिए डर्मा रोलर, वहाँ पर तुम अच्छे से यूज करना। याद रहे आपकी स्किन थोड़ी रेड हो जाए जब आप डर्मा रोलर यूज करते हो। कहीं कहीं लोगों को रिजल्ट मिलता है बट पैची बन जाता है। क्यों बन जाता है? क्योंकि वहाँ पर डर्मा रोलर आप लोग यूज नहीं करते हो और बोलते हो भाई मेरे को शुरुआत में बहुत अच्छा रिजल्ट मिला, जब मेरी फाइनल रिजल्ट आया तो भाई गाल के बीच में पैची बन गया। तो ऐसी गलती आप लोगों को नहीं करना है। एवियन डेली लगाना, इससे क्या होता है आपको ड्राइनेस वगैरह नहीं होगी। ओके, तो चलिए दोस्तों, वैसे यार मैं मिनोक्सिडिल कैसे लगाऊँ, डर्मा रोलर कैसे यूज करूँ, आप कोई भी वीडियो देखोगे भाई मैंने यही चीज़ बताया, आपको समझ में आ जाएगी, ठीक है। वीडियो बहुत ज़्यादा लॉन्ग हो चुकी है तो मैं माफ़ी चाहता हूँ आप लोगों से। चलिए दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।